हेलो दोस्तो आज मैं आपके लिए खेती में इस्तमाल होने वाली और कंस्ट्रक्शन में इस्तमाल होने वाली होस उड़ा देने वाले मसीन्स लेकर आये हूँ जिनके काम करने का तरीका सचमुछी देखने लायक है तो लास्ट तक वीडियो जरूर देखेगा दोस्तो आपने देखा होगा कि बीज बोते वक खेतों में लंबे लंबे पलास्टी के रैपर लगाये जाते हैं जिसे जब निकालने की बारी आती है तो यह काफी जंजट बरा काम होता है लेकिन यह सी क्रोप केर नाम की अग्रिकल्चर मसीन इस काम को बड़े ही तेजी से कर जाती है इस मसीन में दोनों साइड में रोलर लगे होते हैं जिसकी मदद से इस प्लास्टी कोई खटा कर लिया जाता है दोस्तों आप सब अंदाजा लगाई सकते हैं कि बड़े बड़े सुरोंगों के अंदर की सफाई करना कितना जादा समय लेने वाला जंजट बरा काम होता है लेकिन मिलिए इस माइंड ब्लोइंग मसीन से जो की सुरंग की सफाई करने का काम करती है या मसीन टनल को साप करने के लिए पानी का इस्तमाल करती है और टनल में चलते हुए स्रिप एक ही बार में उस जगा को क्लीन करती जाती है नमबर थी लिभभर क्रेन दोस्तों अब मिले दुनिया की सबसे बड़ी क्रेन में से एक लिभभर क्रेन से जिसकी सक्ती के आगे कोई टिक नहीं सकता इस क्रेइन का इस्त्माल वजन से वजन चीजों को एक जगा से दूसरी जग़ा ले जाने के लिए वाश स्थाने के लेखिया जाता है या क्रेन लगबग 3000 तन तक का वजन असानी से उठा सकता है और इस क्रेन की लंबाई को भी जरत अनुसार घाटाया वो बढ़ाया जा सकता है दोस्तों आपने देखा होगा कि आजकल अच्छी फसल प्राप्ट करने के लिए खेतों में प्लास्टिक के रैप मिट्टी के उपर चड़ा दिये जाते हैं जिसके बाद इन रैप के उपर एक समान छेट किये जाते हैं जो कि काफी ज़्यादा समय लेने वाला काम होता है निर्धार साइज में छेट करते जाता है दोस्तों इस अमेजिंग मसीन का यूज करके आप अपने सरीर को कई तला के थेरेपी दे सकते हो अगर आपके सरीर में हमेशा दर्द बना रहता है तो यह गजब की मसीन आपके सरीर के मास पेसियों के तनाव को ठीक कर सकती है और यह मसीन सरीर में होने वाले कई तला के सुजन को भी जल्द ठीक कर देती है तो दोस्तों आज को डूमबसित नहीं